Subway style sandwich bread, cream filled मीठे बंस और हॉट डॉग्स। भाई इनका तो अपना अलग ही फ़ैन बेस है और हर किसी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। लेकिन दोस्तों हम में से कोई भी इनको घर पे बनाने की कभी नहीं सोचता, ये सोच करके कि बड़ा मुश्किल होगा इनको बनाना, भैया बाहर से ही ले आते हैं तो मैदा ले लेकर के हम खाते रहते हैं। लेकिन आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ गेहूँ के आटे से बनने वाले SUBWAY SANDWICH वाले ब्रेड की रेसिपी, दिलखुश बंस की रेसिपी, क्रीम फिल्ड मीठे लॉन्ग बंस की रेसिपी और हॉट डॉग वाले बंस की रेसिपी, केवल और केवल दो इंग्रेडिएंट से। सो हाय एवरीवन, मैं हूं आपकी शिवांगी और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने trend setter channel classy Bhava kitchen में। तो चलिए फ्रेंड फटाफट शुरू करते हैं हमारी रेसिपीज़ बनाना। बिल्कुल मार्केट स्टाइल डो बनाया जाता है सबवे वाली सैंडविच ब्रेड के लिए या फिर मीठे बंस के लिए। उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया हुआ है आधा कप एकदम हल्का गर्म पानी। मतलब इतना गर्म पानी होना चाहिए कि अगर आप फिंगर उस पर डालो तो आराम से वो टॉलरेट कर पाए। इसको मैंने एक बोल में डाला है और फिर मैं इसमें डाल रही हूँ ढाई टेबल स्पून यानी टू एंड हाफ टेबल स्पून चीनी। साबुत चीनी है फ्रेंड्स ये। अगर आप चीनी नहीं ऐड करना चाहते हो तो इसकी जगह पे थ्री टेबल स्पून शहद भी इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन जो ये रेसिपी मैं आपको बता रही हूँ इससे बिल्कुल मार्केट स्टाइल हमारी रेसिपीज़ या बंस बन के तैयार होंगे। इसको हमने हल्का सा मिक्स कर लिया है, मतलब कम्प्लीटली घुलने का इसका इंतज़ार नहीं किया है। फिर मैंने इसमें ऐड किया है वन टीस्पून एंड दो तीन चुटकी इंस्टेंट ड्राई ईस्ट। जी हाँ फ्रेंड्स, ये इंस्टेंट ड्राई ईस्ट है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और मोहन इम्पेक्स ब्रांड का है ये, बहुत बढ़िया काम करता है। अभी आप आगे देखोगे और इसको लेने की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, चेकआउट कर लीजिएगा। इस ईस्ट को भी आप पानी में डालोगे और हल्का सा आपको इसको घोलना है। अगर आपके पास में एक्टिव ड्राई ईस्ट है तो यहाँ पे वन टीस्पून प्लस वन फोर्थ टी स्पून आपको लेना पड़ेगा। इंस्टेंट ड्राई ईस्ट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है और इसीलिए थोड़ा सा कम जाता है। एक्टिव ड्राई ईस्ट इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता, इसलिए थोड़ा सा उसको ज़्यादा आपको ऐड करना पड़ता है। बस अच्छी सी मिक्सिंग के बाद इसको आप दस से पंद्रह मिनट के लिए रख करके छोड़ दीजिए, ढक करके किसी गर्म जगह पे, जैसे कि अवन में, लेकिन अवन ऑन नहीं होना चाहिए, ताकि हमें ये पता चल जाए कि जो ईस्ट है वो एक्टिवेट हो रहा है, फर्मेंट हो रहा है। इतनी देर में फ्रेंड्स हम आटा वगैरह तैयार कर लेते हैं। मतलब हमारे इन बंस को बनाने के लिए या सैंडविच ब्रेड को बनाने के लिए सबसे पहले हमको चाहिए होगा दो कप या तो मैदा या फिर आटा। तो जैसे कि मैंने आपको बोला था, आज मैं बिना मैदे के इनको बनाऊंगी, क्योंकि मैदे से तो बनी जाती हैं चीज़ें, <laughs> गेहूं के आटे की हेल्दी होती हैं चीज़ें, लेकिन आपको इनको बनाने की सही ट्रिक पता होनी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने लिया है दो कप गेहूँ का आटा। टोटल मिला करके मेरे हिसाब से टू हंड्रेड एंड फिफ्टी ग्राम, ढाई सौ ग्राम गेहूं का आटा ये होगा। और इसमें मैं डाल रही हूँ तीन चार चुटकी नमक और इन सारी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे तरीके से आपने मिक्स कर लेना है।
जैसे ही ये मिक्स हो जाता है, हमने जो ईस्ट को एक्टिवेट करने के लिए रखा हुआ था वो बॉल मैं लेकर के आई हूँ और जैसे कि आप देख सकते हो कितने अच्छे से ईस्ट एक्टिवेट हुआ है। अब ये थोड़ा आपको ध्यान देने की यहाँ पे ज़रूरत है। ऐसा मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ये जो बबल्स आपको दिखाई दे रहे हैं वो है, बताते हैं हमें कि जो ईस्ट है ये अच्छे तरीके से काम कर रहा है। और अगर ये बबल्स नहीं आते हैं तो समझ जाइएगा कि ईस्ट डेड हो चुका है, वो अच्छे से काम नहीं कर रहा है। और अगर आप उसको ऐड करोगे कोई भी रेसिपी बनाने के लिए तो फिर वो अच्छा रिजल्ट नहीं आएगा, फर्मेंट चीज़ नहीं होगी। तो अभी क्योंकि हमारा ईस्ट तो अच्छे से काम कर रहा है तो जो आटा हमने लेकर के रखा था दोस्तों उसमें मैं सेंटर में थोड़ा सा स्पेस बना रही हूँ और सारा का सारा ये ईस्ट हमने डाल दिया है और जो बबल्स वगैरह रह गए हैं थोड़े से कटोरी में वो भी मैंने पूरे के पूरे इसी आटे में डाल लिए हैं। अच्छा, इसको नीड करते हुए यानी कि आटे को गूंथते हुए आपको हल्का हल्का गर्म पानी इसमें ऐड करते चले जाना है। करीब आधा कप प्लस टू टेबल स्पून हल्का गर्म पानी मैंने इसमें और ऐड किया है ताकि ये बिल्कुल सॉफ्ट डो लग जाए। जैसा रोटी का आटा होता है ना, उससे भी थोड़ा सा सॉफ्ट डो हमें लगाना होता है ये वाली रेसिपी बनाने के लिए। और फ्रेंड्स, हो सकता है आपको थोड़ा बहुत कम या ज़्यादा भी हल्का गुनगुना पानी लगे तो आप उसी हिसाब से ऐड कर लीजिएगा। ध्यान आपको ये रखना है कि आपको कभी भी इस रेसिपी में बिल्कुल ठंडा या बिल्कुल गर्म पानी नहीं इस्तेमाल करना है। अल्टीमेट जो रिज़ल्ट होगा वो ख़राब हो जाएगा। अभी गूंथते हुए टू टेबल स्पून ऑयल मैंने इसमें और डाला है। ये सनफ्लावर रिफाइंड ऑयल है, कोई भी ऐसा ऑयल ले लीजिएगा जिसमें कोई शार्प स्मेल या टेस्ट ना हो। चाहो तो मेल्ट करके आप बटर भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन मैं ऑयल से ही बना रही हूँ, बहुत अच्छा रिजल्ट आता है, अभी आप देखोगे। तो अभी मैंने इसको थोड़ा सा नीड करना है, यानी कि मुझे इसको गूंथना है करीब पाँच सात मिनट के लिए अभी के लिए। और इसलिए मैंने किचन स्लैब पे थोड़ा सा आटा डाला है और फिर मैंने इसको मैश करना शुरू किया है अपने हाथों से, और जो हथेली का जो टाइट वाला हिस्सा होता है ना उससे। यहाँ पे हम ग्लूटेन डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं गेहूं के आटे में। और दोस्तों गेहूं के आटे में ग्लूटेन डेवलप होने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है एज़ कंपेयर टू मैदा, लेकिन हेल्दी बहुत है, टेस्ट गजब आएगा, बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। <laughs> तो ये देखिए, मैश करने के बाद मैंने इसे थोड़ा सा पीटना शुरू कर दिया है ताकि इसका ग्लूटेन और स्ट्रेचीनेस अच्छे से डेवलप हो जाए। टोटल मिलाकर के मेरे हिसाब से 10 मिनट हो चुके होंगे और ये देखिए कितना स्ट्रेची आटा होना शुरू हो गया है। आप देख सकते हो, इसको मैं मतलब स्ट्रेच कर रही हूँ तो बीच से टूट नहीं रहा है, ये खिंचता ही चला जा रहा है। दूसरी पहचान, इसमें ना बबल्स जैसे आने शुरू हो जाएंगी, यानी कि ग्लूटेन विंडो बननी शुरू हो जाएगी। अब वो क्या होता है वो मैं अभी आगे आपको बताती हूँ। तो ये देखिए, मैं यहाँ पे आटे को ना ले करके थोड़ा सा एकदम थिन कर रही हूँ और उसके साइड से आप पीछे से देखिए ट्रांसपेरेंट सा ये दिखाई दे रहा है, टूट नहीं रहा है, ट्रांसपेरेंट दिखाई दे रहा है। इसका मतलब इसमें ग्लूटेन विंडो डेवलप हो गई है। तो अब मैंने सेम बोल जिसमें मैंने ये गूँथा था उसमें थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है और जो आटा है हमारा उसको मैंने पूरा राउंड शेप में कर लिया है। हल्का सा इसके ऊपर भी मैंने ऑयल लगाया और सील कर दिया, यानी कि बंद कर दिया इसको बेस से।
खुला नहीं रखना आपको और अभी आपको इसको बोल में डाल लेना है। जो स्मूथ वाला साइड है वो ऊपर की तरफ रहेगा और जैसे कि आप देख सकते हो इसमें ना बबल जैसे आने शुरू हो गए हैं आटे में, ब्लिस्टर के जैसे <laughs> मतलब ये ग्लूटेन विंडो है, बिल्कुल परफेक्ट स्टेट है, बहुत अच्छा फूलेगा ये। अब ये सारे ना छोटी छोटी पहचान होती है जो आपको पता होनी चाहिए कि आप सही डायरेक्शन में जा रहे हो। और मेरी ये हर एक छोटी से छोटी detail useful tips and tricks अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए, शेयर किया कीजिए मेरे वीडियोस को जिनको भी बेकिंग का, कुकिंग का शौक़ है उनके साथ व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम में। और अगर अभी तक आपने Classy Bhava Kitchen को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए इसी तरीके की अमेजिंग रेसिपीज़ और डिटेल्ड वीडियोज़ के लिए। नाउ आपको बोल में ये आटा रखने के बाद इसको क्लिंग रैप से कवर कर लेना है और जा कर के एक घंटे के लिए इसको किसी गर्म जगह पे रख दीजिए। अब आप चाहो तो स्टोर रूम में रख सकते हो जहाँ पे पंखा वगैरह नहीं चल रहा हो, एसी कूलर कुछ नहीं चल रहा हो, या फिर अवन में रख दीजिए, माइक्रोवेव में रख दीजिए। अवन या माइक्रोवेव ऑन नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स, है ना, क्योंकि उनमें हमेशा हीटिंग वाला काम होता है, इसलिए नॉर्मली भी उनका टेम्परेचर बाकी जगहों से थोड़ा सा ज़्यादा होता है। आपको बेसिकली इस आटे को तब तक के लिए फर्स्ट प्रूफिंग के लिए या रेस्ट के लिए रखना है जब तक ये फूल करके डबल या ट्रिपल नहीं हो जाता, मतलब डबल तो होना ही चाहिए तब तक के लिए। अब फ्रेंड्स एक घंटा करीब होने को आया है, तब तक मैंने कुछ एक चीज़ें और ले ली हैं। सबसे पहले तो मैंने ये देखें मिक्स कलर के टूटी फ्रूटी लेकर के एक तरफ रख लिए हैं, दूसरी तरफ मैंने ये तिल लिए हुए हैं, काले वाले तिल। ये सब ऑप्शनल है, लेकिन ये तैयारियां मैं पहले से इसलिए करके रख रही हूँ कि हम फटाफट आगे हमारे रेसिपी को बनाते चले जाएँ। नाउ अब हमने एक घंटा क्योंकि हो गया है इसलिए मैंने आटा चेक किया है। अब फ्रेंड्स देख रहे हैं आप, आटा जो है वो फूल करके डबल नहीं करीब करीब ट्रिपल हो गया है, मतलब बहुत ही अच्छे से फूला है, स्पेशली because आज बहुत ज़्यादा गर्मी है <laughs> तो इसलिए एक घंटे के अंदर ना ये अच्छा खासा फूल गया है। आप देख भी सकते हो कितना ज़्यादा इसका जैसे ब्रेड का टेक्सचर होता है ना वैसा वैसा सा साइड से टेक्सचर इसका दिखाई दे रहा है, फर्मेंट दिखाई दे रहा है। तो बस अब हाथ में मैंने थोड़ा सा आटा डस्ट किया है और सेंटर पे इसको किया है पंच। ये देखिए कितना सॉफ्ट सा आटा हमारा बनके यहाँ पे तैयार हुआ है। वापस आपको इस आटे को स्लैब पर ला करके रखना है, कोई आपको गूंथना वगैरह नहीं है, बस थोड़ा सा बराबर कर लीजिएगा, इवन कर लीजिएगा। और अभी इसको हमको डिवाइड कर लेना है एट पोर्शंस में, आठ पोर्शंस में। जी हाँ फ्रेंड्स, दो कप आटे से आठ बड़े बड़े साइज़ के SUBWAY स्टाइल सैंडविच ब्रेड बन के रेडी होते हैं या मीठे क्रीम फिल्ड बंस बन के रेडी होते हैं। ये देखिए। और हाँ फ्रेंड्स, जो क्रीम फिल्ड बंस होते हैं, लॉन्ग बंस होते हैं, उनके लिए क्रीम कैसे बनाई जाती है वो भी मैं इस वीडियो में शेयर करूंगी, तो वीडियो पूरा ज़रूर देखना है आपको, बड़े काम का वीडियो है ये। अभी फ्रेंड्स सारे आठों पोर्शंस करीब करीब आपको बराबर बनाने हैं, छोटे बड़े हो जाएं कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने क्या किया है, सबसे पहले एक पोर्शन लिया है और बाकी सारे पोर्शंस को मैंने हल्के गीले कपड़े से ढक करके रख दिया है ताकि उनके ऊपर पपड़ी ना पड़े।
अभी इको बेक लेकर के मैंने एक बेकिंग ट्रे में इसको डाल दिया है इको बेक को। गाइस, इको बेक ना बहुत ही बढ़िया रहता है हर तरीके की बेकिंग एंड कुकिंग के लिए, क्योंकि आप इस पर एक से ज़्यादा बार बेकिंग कर सकते हो, कुकिंग कर सकते हो क्लीन करके, और चिपकती भी नहीं है चीज़ें इसमें, इसलिए। तो चलिए अभी वापस आ जाते हैं आटे पे। एक पोर्शन मैंने लिया है और सबसे पहले इसको रोल कर करके मैंने इसको हाथों की हेल्प से थोड़ा सा बढ़ा लिया है, बिल्कुल मोटी रोटी के जैसे। और अब मैं क्या कर रही हूँ, एक साइड से लेकर के रोल करते हुए मैं इसको दूसरी साइड तक ले जा रही हूँ। बिल्कुल टाइटली मैंने इसको रोल किया है और जहाँ पे ये रोलिंग ख़त्म हो रही है वहाँ पे इसको मैंने अच्छी तरीके से चिपका लिया है, कुछ ऐसे कि ये खुलना नहीं चाहिए। फ्रेंड्स, बिल्कुल ध्यान रखने वाली चीज़ है, खुलना नहीं चाहिए, अदरवाइज़ ये ब्रेड पूरी खुल जाएगी, है ना, इसलिए। अच्छा, पहला तरीका तो ये था कि हाथों से ही मैंने इसको बड़ा कर लिया था। दूसरा तरीका, मैंने दूसरा पोर्शन लिया है आटे का, इसको थोड़ा सा बेल लिया है और फिर मैंने इसको रोल करके चिपका करके इसकी एजेस को अच्छे तरीके से फिर रख लिया है बेकिंग ट्रे पे। थोड़ी थोड़ी दूर पे रखिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि अभी ये फिर से फूलेंगे और इतना फूलेंगे कि जितना आपको साइज़ दिख रहा है ना, इससे कम से कम चार गुना ज़्यादा इसका साइज़ हो जाएगा। अभी आप देखोगे आगे वीडियो में। सेम स्टाइल से मैंने अभी तक कम से कम चार SUBWAY स्टाइल ब्रेड्स बना करके रख ली हैं। और उसके बाद क्योंकि मुझे इन्हीं में से मीठे बंस भी बनाने हैं, इसलिए अभी मैंने ये जो आटे के पोर्शंस लिए हैं उनमें मैंने डाली है मिक्स कलर की टूटी फ्रूटी, हल्का सा इनको मिक्स कर लिया है और सेम तरीके से रोल करके इनको भी ओवल शेप दे दिया है, जैसे कि SUBWAY स्टाइल बंस या फिर जो मीठे बंस आते हैं उनका शेप होता है। ये देखिए फ्रेंड्स, इनको भी हमने बेकिंग ट्रे में रख लिया है। सेम तरीके से सारे के सारे बंस या ब्रेड्स आपको बना के रख लेने हैं और यहाँ पे सारे बंस रखने के बाद मैं इनको हल्का हल्का ब्रश कर रही हूँ मिल्क से, ताकि ऊपर से ये सूख ना जाए। मैंने ऑलरेडी आपको बताया मेरे यहाँ आज बहुत ज़्यादा गर्मी है <laughs> सर्दी में आपको ये बार बार नहीं करना पड़ता है, गर्मी में आपको ज़रूर करना पड़ता है। अब मिल्क से ब्रश करने के बाद मैंने कुछ एक ब्रेड्स के ऊपर डाला है काले वाले तिल जो मैंने आपको दिखाए थे, डेकोरेशन में अच्छे लगते हैं, और बाकी के ऊपर एज ऑफ now मैंने कुछ भी नहीं डाला है क्योंकि उसमें ऑलरेडी टूटी फ्रूटी ऊपर दिखाई दे रही है। अब मैंने इसको हल्के, बिल्कुल हल्के गीले कपड़े से ढक करके आधे घंटे के लिए रख दिया है सेकंड प्रूफिंग के लिए किसी गर्म जगह पे। फ्रेंड्स, अब इस स्टेज पे आप चाहो तो पंद्रह या बीस मिनट बाद भी इसको निकाल सकते हो। मैं आधे घंटे के लिए इसलिए रख रही हूँ क्योंकि मुझे पता है बहुत ज़्यादा अभी फूलेंगे। तब तक जो हमें आधे क्रीम बंस बनाने हैं उनके लिए मैं क्रीम बनाने जा रही हूँ, जो कि है बटर क्रीम। जी हाँ फ्रेंड्स, इसकी शेल्फ लाइफ होती है सालों, इसलिए हम इसको बनाएंगे। और जो क्रीम बंस आते हैं उसमें यही क्रीम क्लासिकली भरी जाती है। तो सबसे पहले वन फोर्थ कप बटर मैंने ले लिया है, जो कि नॉर्मल जो प्लेन सॉल्टेड बटर आता है ना वो है, सॉफ्ट है ये बटर, और इसको अच्छे तरीके से विस्क कर लिया है। जब ये लाइट एंड फ्रॉदी हो गया तो मैंने इसमें आधा कप आइसिंग शुगर डाली है। फ्रेंड्स, नहीं है आइसिंग शुगर आपके पास में तो फिर आप पिसी हुई चीनी को दो बार छानने के बाद भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन जो क्लासिक बटर क्रीम फ्रॉस्टिंग होती है उसमें आइसिंग शुगर इसलिए डाली जाती है क्योंकि ये स्टेबलाइज्ड होती है और मुंह में नहीं आती है, बहुत पतली होती है इसलिए। तो वो मैंने आधा कप डाल करके Half a teaspoon vanilla essence डाल करके बिल्कुल लाइट एंड फ्रॉदी हो जाने तक, कलर चेंज हो जाने तक इसको बीट किया है। और मैंने इसको अगारो के ही हैंड बीटर से बीट किया जो कि 300 वॉट का होता है और इसकी बीटिंग, नीडिंग बहुत ही परफेक्ट होती है। मैं ज़्यादातर अपने केक्स के लिए जो क्रीम है ना, इसी से तैयार करती हूँ, आपने देखा भी होगा। इन सब चीज़ों की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देती हूँ, आप चेकआउट कर सकते हो, बाय कर सकते हो अगर आप चाहो तो। और ये देखिए, करीब तीन चार मिनट हुए होंगे और क्रीम हमारी बिल्कुल लाइट एंड फ्रॉदी बन करके रेडी हो चुकी है। बहुत ही बढ़िया बनी है क्रीम। और मैं आपको इसका एक बार टेक्सचर चेक करा दूँ <laughs> तो मैंने एक पाइपिंग बैग में इसको डाला है, मैंने फ्लावर बनाए हैं and look at this friends, इतने सुंदर फ्लावर बन रहे हैं, इतनी प्रॉपर पाइपिंग हो रही है। आप चाहो तो केक की डेकोरेशन के लिए भी इसी तरीके की क्रीम बना सकते हो ज़्यादा क्वांटिटी में। आधा घंटा हो चुका है फ्रेंड्स और इसलिए मैं ट्रे वापस ले आई हूँ हमारे बंस की या ब्रेड्स की। And look at this friends, जैसे ही मैंने इसको खोला है आप देख सकते हो कितने छोटे छोटे हमने रखे थे और ये कितने बड़े बड़े हो गए हैं साइज़ में और बिल्कुल तैयार हैं बेकिंग के लिए। तो बस आखिरी स्टेज पे आपको इसमें सबसे पहले तो मिल्क ब्रश कर देना है। आप चाहो तो जो मीठे वाले बंस हैं ना उनमें मीठा मिल्क भी यानी कि चीनी वाला मिल्क भी ब्रश कर सकते हो। मैं सब में प्लेन ही मिल्क ब्रश कर रही हूँ। फिर मैंने यहाँ पे अवन को 180 डिग्री पे 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लिया था और अभी दोनों रॉड्स ऑन मोड पे सेंटर रैक पे मैंने रखा हुआ है ये सारे बंस को, ब्रेड्स को बनने के लिए। 180 डिग्री पे दोनों रॉड्स ऑन 20 मिनट्स के लिए मैं इनको बेक करने वाली हूँ। अब फ्रेंड्स 20 मिनट्स हो चुके हैं और फिर मैं जा रही हूँ चेक करने। And look at this friends, क्या परफेक्ट कलर आया है इन इन SUBWAY स्टाइल सैंडविच ब्रेड्स का, हॉट डॉग्स का। मतलब आप खुद देख सकते हो कितने परफेक्ट बन करके ये तैयार हुए हैं हमारे घर के सामान से। और भूलना नहीं हमें फ्रेंड्स, ये आटे के बने हुए हैं, मैदे के नहीं बने। आप टॉप पे देखो, बॉटम पे इसका टेक्सचर देखो, बिल्कुल जैसे मार्केट में मिलते हैं ना वैसे बन के ये तैयार हुए हैं। तो फ्रेंड्स बिल्कुल परफेक्ट रिजल्ट आया है। सबसे पहले मैं टॉप पे इसके बटर थोड़ा थोड़ा रब कर दे रही हूँ और इसे ढक करके रख रही हूँ 10 मिनट के लिए ताकि बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए ये टॉप से। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, 10 मिनट बाद मैं आपको इनको चेक करा रही हूँ प्रेस करके, और जैसे कि आप देख सकते हो जितना भी आप प्रेस करो वो वापस बाउंस बैक हो रहे हैं, अपनी शेप ले ले रहे हैं। कहने का मतलब कि बेकरी से भी बढ़िया बन के तैयार हुए हैं, वो भी इतने हेल्दी, इतनी मिनिमम चीज़ों से कि बस भैया मज़ा आ गया। <laughs> तो फ्रेंड्स अभी तक ठंडे हो गए हैं बंस, और इसलिए जो मीठे वाले बंस थे उनमें से मैं आपको एक कट करके उसको क्रीम बन बनाने का तरीका बता रही हूँ। <laughs> तो इसके लिए एक बन लेकर के हमने सेंटर से इसको कट कर दिया है और मैं आपको अंदर का टेक्सचर चेक करा रही हूँ। कितना जालीदार, कितना सॉफ्ट एंड पफी इसका टेक्सचर आया है। और जो बटर क्रीम थी हमारी उसको मैंने इसमें फिल कर दिया है। And look at this friends, आप खुद देख सकते हो कि बिल्कुल जैसे मार्केट में मिलते हैं ना फुट लॉन्ग वाले क्रीम बंस, बिल्कुल वैसा ये बन करके तैयार हो गया है। बिल्कुल एकदम लाइट एंड फ्लेकी है। And as I told you friends, गेहूं के आटे के बने हैं इसलिए हल्का सा ब्राउनिश है।
और बिल्कुल परफेक्ट गिल्ट फ्री तरीके से आप इसको खा सकते हो, अपनी फैमिली को खिला सकते हो। मैंने तो खाना भी शुरू कर दिया, इतना अच्छा बना था, I can't help it. In fact Ayushman को भी मैंने अपने बेटे को इसको खिलाना शुरू कर दिया है। और मैदे से तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। साथ ही आप इसको आराम से पैक करके रख सकते हो फ्रिज में, क्योंकि बटर क्रीम है इसलिए ख़राब नहीं होगी। फ्रिज में एयर टाइट कंटेनर में पैक करके आप इसको कम से कम पंद्रह दिन के लिए रख सकते हो, बीस दिन के लिए रख सकते हो, ख़राब नहीं होगा। और जो प्लेन वाले बंस हैं, मतलब जो मीठे नहीं हैं, उनसे आप हॉट डॉग बना सकते हो, हर तरीके की सैंडविचेस बना सकते हो। ट्राई करना इसको बनाना और मुझे भी कमेंट करके बताना कि रेसिपी कैसी लगी। Thank you so much for watching. Happy cooking.